आज के लेक्चर में हम कुर्ती के लिए Sleeve Cutting करना सीखेंगे। यहाँ पर थियरी और ड्राफ्टिंग के साथ हमें Sleeve Cutting करना है। पहले स्लीव का फोल्ड के बारे में समझ ले। ये पार्ट उल्टा है, जो सीधा पार्ट है उसको सामने सामने रखना है। यहाँ पर इस तरह से फोल्ड होना चाहिए। बाजू की लंबाई 4.5 इंच कटिंग करेंगे, उसका मोरी है 12.5 इंच, जो यहाँ पर भी लिखा हुआ है। अब हम स्टेप बाय स्टेप मार्किंग करना शुरू करेंगे। थियरी में पहला नंबर है, पहले नीचे की तरफ सीधा मार्क करें, यह कटिंग मार्क है। ये पहला नंबर, ये सीधा cutting mark. L shape scale से पहले यहाँ से सीधा कटिंग मार्क करना है। दूसरा नंबर में लिखा है कटिंग मार्क किया है वहाँ से कैप हाइट का माप लेकर सीधा मार्क करें। कैप हाइट का माप के लिए यहाँ पर समझाया है, बॉडी माप अपर चेस्ट में लूजिंग लगाने के बाद जो माप आता है उसको 10 से भागाकार करें। बॉडी माप अपर चेस्ट 35 इंच है, उसमें 2 इंच लूजिंग लगाया तो 37 इंच बना। तो 37 का 10 भाग करना है तो आंसर आएगा 3.70, यानी हम 3.75 इंच ले सकते हैं। यहाँ पर बाजू की कैप हाइट के लिए अलग अलग माप को उदाहरण के जरिए समझाया है कि अपर चेस्ट बॉडी माप 35 इंच है, अगर उसमें बिना लूजिंग का बनाएंगे तो 35 का डिवाइड 10 करने पर 3.5 इंच कैप हाइट बनेगा। 1 इंच लूजिंग लगाएंगे तो 36 इंच नाप बनेगा, उसका डिवाइड 10 करने पर 3.60 यानी 3.5 और 1 पॉइंट बनेगा। वैसे ही इसमें 5 इंच लूजिंग लगाएंगे तो 40 इंच नाप बनेगा, उसका डिवाइड 10 करने पर 4 इंच बाजू की कैप हाइट बनेगा। वैसे हमने इस बाजू की कैप हाइट के लिए स्पेशल वीडियो बनाया है, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में ऐड करेंगे, आप ज़रूर वॉच करें ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। तो यहाँ पर 2 नंबर में लिखा है, मार्किंग के साथ समझाया है, कटिंग मार्क है वहीं से हमें 3.75 इंच नाप लेना है। और नंबर 3 में लिखा है 0.50 इंच अथवा 0.25 एंड 1 पॉइंट सिलाई मार्क करें, आप जितना मार्जिन रखना चाहते हैं रख सकते हैं। शोल्डर का मार्जिन मार्क करते वक्त हमने यहाँ पर 0.25 एंड 1 पॉइंट लिया था, तो यहाँ पर भी हम 0.25 एंड 1 पॉइंट मार्जिन का मार्क लेंगे। यहाँ पर एक छोटा सा मार्क करना है, पूरा मार्क नहीं करना है। 4 नंबर में लिखा है 0.50 इंच सिलाई मार्क से बाजू की लंबाई का मार्क करें, तो ये सिलाई मार्क से ही ये बाजू की लंबाई लेना है, यहाँ पर ऐसे मार्क करना है। 5 नंबर में लिखा है आप 0.50 या 1 इंच जितना मोड़ने का मार्जिन रखना चाहते हैं उतना रखें। यह हमें पैटर्न के अनुसार माप रखना है, जैसे पाइपिंग लगाना है, कुछ पैटर्न बनाना है, पट्टी लगाना है, तो हम यहाँ पर 0.25 एंड 1 पॉइंट मार्जिन रख सकते हैं। और आपको डायरेक्टली फोल्ड करना है तो आप 1 इंच का मार्जिन रखें। यहाँ पर हम 1 इंच मोड़ने का मार्जिन रखेंगे। 6 नंबर में लिखा है बाजू के मोरी का मार्क करें और मार्जिन अलग से रखें। यहाँ 6 नंबर में देखें बाजू की मोरी का नाप है 12.5, उसका आधा होता है 6.25, तो यहाँ बाजू की मोरी का मार्क और मार्जिन का मार्क अलग से रखना है।
मार्जिन के लिए यहाँ पर 1.25 इंच लिया है तो यहाँ पर भी उतना ही मार्जिन रखना है। 7 नंबर में लिखा है कुर्ती में आगे का आर्मर राउंड 8.25 इंच है। 8.25 में से 0.25 इंच माइनस करने पर 8 इंच माप आएगा। अब ये 8 इंच को कटिंग मार्क से केप हाइट की लाइन की गई है वहाँ मिलाकर मार्क करें। ये 7 नंबर में समझाया वैसे ये जो पतली लाइन दिख रही है यानी मेजर टेप को हमें ये कटिंग मार्क से इस तरह रखना है और यहाँ पर केप हाइट की लाइन पर 8 इंच रखना है। जैसे यहाँ पर ये 7.5 इंच आया, अब ये 8 इंच आ गया, तो ये 8 इंच पर हमें मार्क करना है। अब आगे लिखा है 7B में, अब ये माप को बाजू की मोरी के माप के साथ ज्वाइंट करें और मार्जिन का मार्क अलग से करें। कुर्ती में जितना मार्जिन रखा गया है उतना मार्जिन यहाँ पर रखें। इस तरह से हमें इन दोनों मार्क को ज्वाइंट करना है। अब हमें 1.25 इंच का मार्जिन रखना है तो हमें 1.25 इंच का मार्जिन इस तरह से नहीं रखना है, हमें इस तरह रखना है। आप डायरेक्टली ऐसे नाप लेंगे तो फिर जब बाजू लगाएंगे तब यहाँ से ये पार्ट कम हो जाएगा, क्योंकि सिलाई यहाँ से इस तरह लगने वाली है तो मार्जिन भी इसी तरह से रखा जाएगा। यहाँ पर ये 7 नंबर वाला सीधा मार्क कर देना है। अब यहाँ पर ड्राफ्टिंग में बताया वैसे इस तरह से थोड़ा सा क्रॉस मार्क करना है। 8 नंबर में लिखा है अब 8 इंच का आधा करके मार्क करें। 8 का डिवाइड 2 करेंगे तो 4 होगा। ये 8 नंबर में लिखा है, तो यहाँ पर हमें एक मार्क करना है। आपको मेजर टेप को इस तरह रखना है और इस तरह से यहाँ मार्क करें। अब 8B में लिखा है यह मार्क से ऊपर की तरफ 0.50 से 0.75 इंच की दूरी पर मार्क करें। ये सीधा मार्क से ऊपर की तरफ 0.75 इंच का मार्क करना है। अब 9 नंबर में लिखा है अब 8 इंच को 5 से भागाकार करेंगे तो 1.60 यानी 1.5 और 1 पॉइंट माप आएगा। ये 8 इंच है उसका हमें 5 भाग करना है। यहाँ पर 1.60 आंसर आएगा। 9B में लिखा है यह मार्क को घड़ी भाग से बाहर की तरफ मार्क करें। तो 1.60 नाप आया है उसको यहाँ 9 नंबर में लिखा है वैसे ये फोल्ड पार्ट से यहाँ बाहर की तरफ मार्क करना है। तो ये फोल्ड पार्ट है, वहाँ से ये 1.60 ये मार्क करना है। अब 10 नंबर में लिखा है अब ये तीनों माप को मिलाते हुए स्लीव स्केल शेप से मार्क करें। यह पीछे का आर्मोल शेप है। नंबर 9B से 8B और 8B से 7B। तो ये पहला मार्क, दूसरा मार्क और ये तीसरा, ये तीनों मार्क को मिलाते हुए ये स्लीव शेप से मार्क करना है। इस तरह 1, 2 और 3 मार्क मिले वैसे यहाँ स्लीव शेपर को एडजस्ट करना है।
इस तरह यहाँ पर पीछे का आर्मोल का शेप बनेगा। 11 नंबर में लिखा है आगे का आर्मोल के लिए 1.60 का मार्क से 0.50 से 0.75 इंच की दूरी पर अंदर की तरफ मार्क करें। यहाँ 11 नंबर में समझाया है वैसे ये मार्क से अंदर की तरफ आधा इंच पर एक मार्क करना है। 12 नंबर में लिखा है आगे का आर्मोल शेप के लिए नंबर 11 से 8 और 8 से 7B पर किया गया मार्क को मिलाते हुए स्लीव स्केल शेप से मार्क करें। यह आगे का आर्मोल राउंड है। अब हमें यहाँ पर ये पहला, ये दूसरा और ये तीसरा, ये तीनों मार्क को मिलाते हुए स्लीव शेप स्केल से मार्क करना है। इस तरह यहाँ पर ये तीनों माप एडजस्ट करने पर ऐसे मार्क करें। अब आगे लिखा है सभी माप सही होने पर कटिंग की शुरुआत करें। यहाँ पर एक छोटा सा कट करना है, ये सिलाई मार्क है। यहाँ आगे का पार्ट में इसे कट करें ताकि ध्यान रहे कि ये आगे का पार्ट है। तो इस तरह यहाँ पर ये Baju Cutting हो जाता है। यहाँ पर हमने जो भी ड्राफ्टिंग बताया है वो सभी ड्राफ्टिंग हम सेल भी करते हैं। आपको ये ड्राफ्टिंग चाहिए तो हमारे application the fashion art and designing download करें और उसी से आप ऑर्डर कर सकते हैं। सभी प्रकार के स्केल्स और ब्लाउज और कुर्ती के पेपर ड्राफ्टिंग भी सेल करते हैं। इसका PDF भी एप्लीकेशन में अवेलेबल है, आप उसको भी परचेस कर सकते हैं। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। आज का ये आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।